Hello friends, welcome to our channel Crypto with Vishal. आज के वीडियो में बात करेंगे गाइस बिटकॉइन स्पॉट ईटीएफ के वॉल्यूम के बारे में। कुछ इंपॉर्टेंट चीज है जिसको हमें डिस्कस करना है। एफटीएक्स वापस आ रहा है, वापस आ रहा है का क्या मतलब? क्या एक्सचेंज वापस आ रहा है या लोगों को फंड वापस मिलने वाला है? इस बारे में बात करेंगे। एक एक्सचेंज जो मैंने एक टाइम पे यूज किया था, हमने आज तक उस एक्सचेंज के बारे में कभी वीडियो में बात नहीं करी है, पर वो एक्सचेंज यहाँ पे बंद हो रहा है और अगर आपका उस एक्सचेंज में फंड है तो तुरंत यहाँ पे निकाल लीजिए। इन सब चीज़ों के बारे में आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले चलेंगे एक बार crypto एनालिसिस के वेबसाइट पे, मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे। 2.1% अप है, वॉल्यूम 25% कल से अब तक यहाँ पे नीचे गिरा है। इनफ्लो का कोई भी डेटा रात 12 बजे से अब तक है नहीं, पर अगर कल की बात करेंगे तो तीन इनफ्लो के डेटा आए हैं टोटल 4527 बीटीसी के। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स 63 ग्रीड में पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट्स की बात करेंगे आप तो वो बाय के तरफ है, और अगर हीट मैप देखेंगे तो हरा रंग दिख रहा है। बीटीसी 2.37% अप, इथीरियम 1.70 अप परसेंट अप यहाँ पे दिख रहा है। लिंक ने अच्छा एक पंप किया है यहाँ पे, 18 डॉलर के नियर अबाउट जो है लिंक यहाँ पे अभी गया है। जो क्रैश हुआ था एफओएमसी के बाद वो थोड़ा यहाँ पे रिकवरी मोड में देखने को मिल रहा है। पहली चीज कल टैक्स के बारे में आ, आप लोगों से पिछले दो दिन से जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ वही हुई, वहाँ पे कोई crypto का डिस्कशन ही नहीं हुआ। उम्मीद भी यही थी मुझे कि डिस्कशन वहाँ पे नहीं होगा, इसीलिए आप लोगों को दो दिन पहले ही मैंने बोल दिया था गवर्नमेंट के लिए crypto से ज़्यादा ज़रूरी कुछ चीज़ें हैं और ये शॉर्ट बजट है, टेम्प्रेरी बजट है एक तरीके से। एक्चुअल बजट आपको मई जून के टाइम पे देखने को मिलेगा, वहाँ पे crypto करेंसी के बारे में बात होगी। बिटकॉइन के बारे में गाइस बात करें, जब ये वीडियो बना रहा हूँ मैं, बिटकॉइन का प्राइस है 43,100। तो अगेन कल के दिन में अगर हम इसे वन डे का चार्ट करें तो जो हमारा लेवल था 41,700 का, हम लोग नियर अबाउट उसके ऊपर बाद आए और उसके बाद से अगर आप देखेंगे तो फिर वही जोन पे आ गए जहां पे हमें रेजिस्टेंस मिला। अब जब तक ये एरिया टूटेगा नहीं, जब तक इस एरिया से नीचे नहीं आएंगे, तब तक अब वही कहानी चलती रहेगी जो इतने काफ़ी दिनों से हम बात कर रहे हैं। इसके लिए इस चार्ट के बारे में ज़्यादा और बात करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत बार हम लोग सेम चीज़ों के बारे में यहाँ पे बात कर चुके हैं। सबसे पहले आते हैं हम लोग यहाँ पे ईटीएफ के बारे में। तो अब तक one lakh thirty six thousand five seventy five BTC grey scale निकाल चुका है। अगर बात करते हैं आप ब्लैक रॉक की, 66,200 बीटीसी उसने अब तक बाय करे हैं। फिडेलिटी की बात करेंगे 59,224 बीटीसी फिडेलिटी ने बाय करे हैं। अच्छी चीज जो हमारी बात हुई थी, ग्रे स्केल का धीरे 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 जो सेलिंग है वो यहाँ पे कम होती जा रही है। और कल के दिन सरप्राइजिंगली फिडेलिटी ने ब्लैक रॉक से डबल बीटीसी यहाँ पे बाय करें। और अगर आप देखेंगे लगातार चौथा दिन ऐसा गया है जहां पे बिटकॉइन की बाइंग ज्यादा हुई है और ग्रे स्केल की तरफ से सेलिंग कम हुई है। तो ये एक पॉजिटिव चीज एटलीस्ट मार्केट में दिखा रही है। एक और इंटरेस्टिंग चीज, मैंने थोड़ी देर पहले ही ट्वीट किया था ये। बिटकॉइन ईटीएफ के पास इस समय 3.129 बिटकॉइन पड़े हुए हैं टोटल सप्लाई के, और अगर हम बिटकॉइन ईटीएफ और माइक्रो स्ट्रेटेजी को मिला देते हैं तो ये 4.03% है टोटल बिटकॉइन की सप्लाई के। अब एक कमेंट करना इतना सा वीडियो देखने के बाद, आगे मत जाना, बस यहीं से जाके देखना और मुझे बताना ये चीज देख के आपको क्या लग रहा है। एक और चीज, कल 900 बिटकॉइन माइन हुए थे, वो सारे के सारे ईटीएफ जो ये इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन से इन्होंने बाय कर लिए। अब ये पढ़ के, ये सुन के आपको क्या यहाँ पे दिख रहा है? मैंने बोला भी यहाँ पे कि भाई बुल रन इन सब चीज़ों के हिसाब से आने वाला है। हमने पहले भी बात करी थी मई जून के टाइम पे, उसकी उम्मीद जून के टाइम पे हम लोग उसकी उम्मीद यहाँ पे कर दें। अब ये अपडेट देख के आपको क्या लगा? बुल, बुलिश दिख रहा है, बेयरिश दिख रहा है, लग रहा है मजा आने वाला है? कमेंट बॉक्स में मुझे तुरंत यहाँ पे बताना, वीडियो पॉज करके एक बार कमेंट कर दो। अब आगे चलते हैं थोड़ा सा इसी चीज में। इंटरेस्टिंग है ना, 3.129% बिटकॉइन की टोटल सप्लाई यहाँ पे ईटीएफ के हाथ में आ गई है। लेकिन अगर हम लोग इस चीज में देखें तो जो ग्रे स्केल नहीं तो बेचा ही है 136 तो 136 तो एक लाख छत्तीस हजार तो ग्रे स्केल ने बेचा है। टोटल बाइंग कितनी हुई है? एक लाख सत्तर हजार बीटीसी की बाइंग हुई है। तो टोटल अगर आप देखेंगे तो जो ग्रे स्केल ने बिटकॉइन बेचे हैं उसके अलावा सिर्फ छत्तीस हजार बिटकॉइन बाय करेगा नियर अबाउट, और बाइंग हुई नहीं है, सब ग्रे स्केल का ही इधर घूम रहा है यहाँ पे। तो हमें एक तरफ ये चीज देख के अच्छा लग रहा है, तीन परसेंट भाई हो गए, और ऑब्वियस सी बात है ईटीएफ के पास तीन परसेंट है, लेकिन वो 3.1% मार्केट से खरीदे गए नहीं है, ये समझने की बात है यहाँ पे। जिस दिन ये 3.129% मार्केट से उठने लगेंगे ना, वो टाइम पे आपको एक्चुअल में असली बुल रन यहाँ पे देखने लगेगा, और जल्दी ही वो होगा क्योंकि ग्रे स्केल का सेल अब यहाँ पे धीरे धीरे कम होता जा रहा है, और जो इंस्टीट्यूशंस बाय कर रहे हैं वो मार्केट से बाय करेंगे, जैसे अब यहाँ पे हुआ है कल के दिन में जितने ईटीएफ माइन हुए इन्होंने खरीदे। अब धीरे धीरे ये होगा, जितने ईटीएफ माइन हो रहे होंगे वो ये खरीदते रहेंगे वहां से, और एक टाइम पे ऐसा हो जाएगा कि इनकी रिक्वायरमेंट इतनी ज्यादा हो जाएगी और उतने बिटकॉइन मार्केट के अंदर ही नहीं होंगे। वो टाइम पे आपको एक्चुअल में बुल रन देखने को मिलेगा। अभी भी भाई देखो, हम लोगों ने पंद्रह सोलह हजार से बयालीस हजार पे हम लोग आ गए, और बयालीस हजार के बाद पचास हजार के नियर अबाउट भी हम लोग यहाँ पे पहुंच ही गए थे, फोर्टी नाइन थाउजेंड पे पहुंच ही गए थे ना। इतना तो हुआ ही है बाउंस बैक। मतलब असली वो दिन जिस दिन आपको हर दूसरे दिन दस परसेंट बारह परसेंट का पंप देखने को मिलेगा बिटकॉइन का, वो टाइम आने का बचा हुआ है, उस टाइम की मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे। तो वो बहुत जल्दी ये जो चीजें इंडिकेट कर रही है ना, जिस तरीके से ईटीएफ ले रहे हैं, आने वाले टाइम में आपको देखने को मिल जाएगा वो भी। अगली चीज यहाँ पे तो एक्सचेंज का नाम है ओपीएनएक्स। ओपनेक्स ये मैंने एक टाइम पे यूज किया था, रिसेंटली ये हो रहा है यहाँ पे बंद। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इन्होंने ये बोला है कि अगर आप ये एक्सचेंज को यूज करते थे तो 17 फरवरी तक अपना पूरा फंड यहां से निकाल लो।
और सॉरी सात फरवरी तक आप अपना पूरा फंड निकाल लो यहाँ पे, जो भी आपको विड्रॉल मारना है। सात के बाद अगर आपने विड्रॉल नहीं मारा तो हम ऑटोमेटेड विड्रॉल मार देंगे आपको। और अगर चौदह फरवरी तक आप लोगों ने विड्रॉल नहीं करा है तो आपका अमाउंट यहाँ पे खत्म हो जाएगा जो भी पड़ा हुआ था। खैर मैं अब यूज़ नहीं करता हूँ, ये पहले मैंने यूज़ किया हुआ है इसको, पर अगर आप यूज़ कर रहे हो तुरंत जाके अभी के अभी अपना फंड जो था यहाँ से निकाल लो। दो तीन काम कर लो। पहला फंड आप अपना यहाँ से निकाल लो, दूसरा जो अपना पूरा हिस्ट्री है ना वो डाउनलोड करके यहाँ पे रख लेना कि अगर आपको फ्यूचर में कभी ज़रूरत पड़े तो वो टाइम पे आपको मिल सके। एक टाइम पे बहुत अच्छा वॉल्यूम था इस एक्सचेंज का, कॉइन मार्केट का कैप के ऊपर भी लिस्टेड था, अच्छा वॉल्यूम जनरेट होता था, पर बहुत सारी चीज़ें होती रहती है उसी में से ये। पर हाँ, ऐसा नहीं है कि भाग रहे हैं, ये फंड वापस कर रहे हैं तो आप अपना फंड जो है वहाँ से ले सकते हैं। अर्जेंटीना की तरफ से अपडेट, कल हम लोगों ने देखा कि टैक्स में बजट में कुछ बात ही नहीं। अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट, और हमने ये पहले भी बात करी थी, बुलिश चीज़ थी ये वो टाइम पे, जो प्रेसिडेंट बने हैं वो प्रो यहाँ पे crypto है, उनको भाई बिटकॉइन पे बहुत ट्रस्ट है। और उसी चीज़ में इन्होंने बोला कोई crypto करेंसी पे टैक्स नहीं रखेंगे हम, crypto करेंसी पे जीरो टैक्स यहाँ पे रहेगा। और वो जो प्रपोज था crypto करेंसी पे टैक्स का उसको यहाँ पे हटा रहे हैं, और उसकी जगह इन्होंने बोला कि नहीं भाई crypto करेंसी में टैक्स नहीं रहेगा। अब इंडिया में क्या ये होगा क्या नहीं होगा कभी पता नहीं इस चीज के बारे में। एफटीएक्स के बारे में बात करें तो काफी कुछ ना एफटीटी में उथल पुथल हमें देखने को मिली, और अगर आप देखो तो इकतीस तारीख को एकदम से ये क्रैश हुआ था और इसके बाद थोड़ा सा जो है यहाँ पे रिकवर हुआ। तो देखो एफटीएक्स में क्या अपडेट है अभी। एफटीएक्स जो जिनका फंड अटका हुआ था ना, वो एफटीएक्स वहां पे उनको यहाँ पे वापस दे रहा है, ये चीज उन्होंने कंफर्म कर दी है। अब क्वेश्चन ये आ जाता है कि किस तरीके से फंड मिलेगा, इसमें बहुत बड़ा कैच है यहाँ पे। वो कैच ये है, एफटीएक्स के अकॉर्डिंग जब मार्केट क्रैश हुआ था नवंबर 2022 में, जिस जमाने में बिटकॉइन 18,000 डॉलर के नियर अबाउट हुआ करता था, उसके बेस पे आप लोगों को जो फंड है वो यहाँ पे वापस मिलेगा। पर मेरा मानना ये है, ठीक है आज 43,000 के बेस पे है और वो टाइम पे 18,000 था, ठीक है बहुत कम मिलेगा पर कुछ तो यहाँ पे मिलेगा। तो बहुत ही जल्दी ये स्टार्ट होने वाला है। अब ये तो पॉजिटिव चीज है, ये गिरा क्यों? ये गिरा इसलिए क्योंकि एक रिपोर्ट, रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आपको जो आपका फंड अटका था वो आपको वापस मिलेगा, पर एफटीएक्स एक्सचेंज वापस नहीं आ रहा है रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। और हुआ यही कि ये पंप हो रहा था, पर जैसे ही वो रिपोर्ट सामने आई और उसके अकॉर्डिंग ये चीज आई कि नहीं एफटीएक्स वापस नहीं आएगा, एक्सचेंज वापस नहीं आएगा, एफटीटी का प्राइस में क्रैश हमें देखने को मिला। तो एक तरफ न्यूज अच्छी आई कि लोगों को फंड वापस मिल रहा है, पर अगर एफटीएक्स एक्सचेंज वापस नहीं आ रहा तो एफटीटी जो टोकन है उसकी कोई भी वैल्यू नहीं है, और उस वजह से इसका जो प्राइस है वो हमें यहाँ पे नीचे की तरफ देखने को मिला है।
पाइथ के बारे में अगर आपको याद होगा तो मैंने आप लोगों को पहले ही बोला था स्टेकिंग के बारे में कि इनकी स्टेकिंग आने वाली है और अगर आपके पास टोकन पड़े हैं इसको स्टेक कर लो। और टिया का हमने बात करी थी कि टिया ने पंप लेने का सबसे बड़ा रीजन था एयर ड्रॉप। टिया ने अलग अलग प्लान निकाले कि अगर आप टिया को होल्ड करोगे, स्टेक करोगे, होल्ड बोलना गलत हो गया, स्टेक करोगे तो आपको उसके बदले जो एयर ड्रॉप्स हैं वो यहाँ पे मिला करेंगे, उसमें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिर्फ स्टेक करना है। सेम चीज यहाँ पे इन्होंने निकाली और जैसे ही निकाली आप प्राइस देखिए, एक दिन की अगर मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे उनतीस परसेंट का यहाँ पे प्राइस पंप हुआ है कि हम बहुत टाइम पहले से होल्ड कर रहे हैं और टू एक्स यहाँ पे पित अपना हो चुका है जब से हम लोगों ने इसको होल्ड किया है। तो टू एक्स का प्रॉफिट आपको डायरेक्ट मिल गया। पर मेरा मानना है मैं इसको अभी होल्ड करके रखूंगा लंबे टाइम के लिए, 2025 के बुल रन के लिए, उसके बाद मैं इसको यहाँ पे निकालने वाला हूं। तो ये थे गाइस अपडेट्स जो अभी चल रहे हैं यहाँ पे crypto करेंसी मार्केट में। इसके अलावा अगर कुछ और इंपॉर्टेंट चीज रही जिसको मुझे लगा आप लोगों के साथ डिस्कस करना है, उसको डिस्कस करेंगे हम लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसके लिए टेलीग्राम का चैनल अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया जरूर ज्वाइन के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सर्च करके ज्वाइन नहीं करेंगे, अदरवाइज किसी स्कैमर के चैनल पे ऐड हो गए तो आपके साथ कोई स्कैम वहां पे हो सकता है। वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.